मैं इस वक्त जावली में मौझूद हूँ जो राजिस्थान के अलवर में मौझूद है और आपको उता दें कि इस गाओं में एक भव्य और दिव्य अनुस्थान होने जा रहा है जिसका आज भूमी पूजन हुआ है मिरे साथ में जिन ब्रहमणों ने भूमी पूजन कराया ह मिरे साथ में मौझूद है क्या कुछ कहना चाहेंगे इस अनुस्थान के लिए कितना भव्य और दिव्य होने जा रहा है आज भूमी पूजन है परम पूज्य सदगुर्देव की क्रपासे पूज्य तंत श्रीव सोवानंद भारतीजी महराजी क्रपासे दूसरी बार प्र सो एक कुंडिय रुद्र महायग्य श्री रामकता श्री सिप्पुरान का विशाल आयुजन अलवर डिश्टिक लचमगड कर तैसीर जावली में होने जा रहा है इसमें आज प्रथम दिवस में भूमी पूजन सभी भक्तों के सयोग से एवं महराजी क्रपासे गौर जी संदेर जावली महाराज जी चाते हैं का जंजन के कल्यान के लिए ऐसे विसाल आयुजन मैं कराता रहूं अभगवान की सदेव हमारे उपर क्रपा बनी रही महाराज जी का संकलब है सभी जंता जनारदन को इखटा करके जंसमों को इखटा करके विसाल आयुजन की धरम की पूरा वेधी विधान से आपने आज भूमी पूजन इस दिव्य अनुस्थान का जो होने जा रहा है जावली की धराधाम पर और संतों की ये भूमी मानी जाती है ये भूमी इतनी पवित्र है कि यहां पर जो सकारत्म उर्जा है वो यहां पर दिखाई देती है और उसी का जो एक कहते हैं कि रिजल्ट जो दिखाई देता है वो कहीं न कहीं पॉजिटिव वाइप्स जो दिखाई देती हैं वो यहां पर दिखाई दे रही हैं और माराजी क के सानिद में ये आयोजन भव्य रूप लेगा ऐसा यहां के लोगों का मानना भी है आगे भी नई विचारों के साथ फिर उपस्त होंगे तब तक मुझे दीजनमती प्रणाम जैशी राम